नमस्कार मित्रो आजना आ वीडियो मा आपड़े जोवानू छे सामान्य भविस्य निधी GPF General Provident Fund वीशे एन अंदर आपड़े प्रश्नोत्ततरी लिवी छे, प्रश्नोत्ततरी बार नम्बर नीचे आअ अलग-अलग विस्य निई आपड़े प्रश्नोत्ततरी बनाविये छे तो त्रोण प्रकारनी होई छे एक EPF, GPF अने PPF एमाँ EPF एटले Employee Provident Fund, GPF एटले General Provident Fund अने PPF एटले Public Provident Fund बीजु छे गुजरात माँ GPF माटे कया नियमनों अमल थाई छे तो मुंबई जनरल प्रोविडन्ट फंड नियमों ओगनिस्सों ने 36 त्रीजो प्रश्न, GPF ना नियमों क्यार्थी अमल मा आव्या तो 11936 थी अमल मा आव्या तेमा सुधारा वधारनी सत्ता कोण धरावे छे तो गुजरात नो नाना विभाग एमा सुधारा विधारनी सत्ता धरावे छे जिपीएफ ना नियमों कया कर्मचारियोंने लागू पडे छे तो गुजराथ सरकारना कायमी कर्मचारियोंने आ नियमों लागू पडे छे 6. कई तारिक सुधी मां कायमी निमनुक मेलवेल कर्मचारियों नो GPF योजना मां समावेस थाई छे तो तारिक 31.3.2005 पहला नियमित पगार मां जे हता ये तमाम नो GPF नी अंदर समावेस थाई छे 7. गुजरात मां नव वर्धिक पेंसन योजना क्यार्थी लागू थाई तो 14.2005 थी 8. GPF मां कर्मचारिये केटला टका रकम जमा करावी जरूरी छे तो मूल पगारना 10 टका ओचा मोचा आट्यू जमा करावू पड़े 9. कर्मचारी वधुमा वधू केटली रकम जमा करावी सके छे तो मूल पगारना 50 टका रकम जमा करावी सके छे 10. कपात मां वद घट करवा कया नियम छे तो वर्ष दर्म्यान एक वखत घटाडों करी सकाई अने बे वखत वधारों करी सकाई छे 11. जीपीएफ पर ओछा मोचू केटली व्याज मले छे तो 4 टका ओछा मोचू व्याज मले अने वधुमा वधू हाल 8 टका जेटलों व्याज दर छे 12. जीपीएफ ना कया नियम मुझब पेसगी मेलवी सकाई छे तो नियम 14 मुझब पेसगी मले छे 12. जीपीएफ ना कया नियम पेसगी मले छे ने खास किस्तामा पोताना हाथ नीचे ना राज पत्रित अधिकारी नी पेसगी वहीवटी अधिकारी मले छे 12. लहिए तेरमों प्रस्णा केटली पेसगी मन्जूर करवामा आवे छे तो त्रण मास नों पगार जमा रकम ना पच्चास टका जरुरी रकम आ त्रण माथी जे ओछी होए ते रकमनी पेसगी मन्जूर करवामा आवे छे चवुद खास किस्सा मकेटनी पेसगी मले छे तो पंचुते टका पेसगी मली जाए छे एक वार पेसगी पूर्ण थता फरी क्यारे उपाड़ी सकाए तो त्रण मास बाद फरी थी आपड़े उपाड़ी सकीए सोलमों पेसगी नी वसुलाद बाबत सु जोबवाई छे तो पेसगी नी वसुलाद बार के 24 हपतामा करवानी होई छे परंतु खास किस्तामा 36 हपतामा पेसगी परत करी सकाई छे सत्तरमों प्रस्टन नोमीनेशन नियुक्ती बाबत सुजानावियू छे तम्रुप्तियु प्रसंगे खातानी रकम कोने मले ते दर्सावतो पत्रेटले नोमीनेशन चे सर्विस बुक मां मुक्वो जरूरी छे नियुक्ती पन कहवाई छे नियुक्ती माटे कोटुम नी व्याक्ष्याएमा बे प्रकार छे जूथ एक अने जूथ बे जूथ एक छे परनीत व्यक्तियों माटे छे ने जूथ बे जो अपरनीत होई एना माटे रहसे तो जूथ यहकम न अंदर आपने अई बतावेलू छी प्रमाणे उतरता क्रमा सब्यों छे जुथ बेनी अंदर अई बतावेला सब्यों रह से प्रश्ण अधार मकान पेशगी केटला वर्षनी नोकरी बाद मलती हो छे तो 10 वर्षनी नोकरी बाद मकान पेशगी मले छे प्रश्ण उग्णिंग जीपीएफ कपात क्यारे बंद करवानी हो छे निवरुती ना 6 मास पहला जीपीएफ नीक पात बंद करवामा आवती होई छे प्रश्नवीज कई-कई पेसगी ओ आपवामा आवती होई छे एकवीज जीपीएफ लिंक इंस्योरंस स्किम नी सरुवात क्या रथी थाई तो तारिक 149 छोतेर थी आ स्किम नी सरुवात करवामा आवी होती 22. लिंक इंस्योरंस नो लाभ लेवा केटला वर्सनी नोकरी होई जोई ये तो 5 wal 23. मृतिऌ अगाऊ केटला मास दर्मिया निवनतं सिल्लक होवी जे तो लिंक इंस्योरंस नो कारियरत छे 25 नियम 4 मा सु दर्सावी छो तो सब्यपद कोने मले ते बाबात नियम 4 मा बतावे ली छे फाड़ानी सरतों ने दर कया नियम मा दर्सावे छे तो नियम 8 थी 12 मा आ दर्सावेलु छे 27 कर्मचारी ना पगार मा थी कपात क्यारे न करी सकाई एक मास्ती वधुनी असाधारन रजावक्ते अने फरज मकूफी दर्म्यान कर्मचारी ना पगार माती कपात करी सकाती नथी 28. कया कया काम माटे पेसगी मले छे तथा तेना नियमो जनावो 28. कया कया काम माटे पेसगी मले छे तथा तेना नियमो तो आपड़े जोईए नियम चवद एक क एक निय अंदर कीदू छे के मांदगी अने तेना प्रवास खर्च माटे आ पेसगी मलती होई छे आ नियम अंतरगत त्यार पची 14.1 क 2 आनियम अंतरगत आरोग्य के सिक्सण माटे अने विदेश प्रवास माटे पेसगी मले छे 14.2 क क मा सिक्सण खर्च विदेश माँ टेकनीकल धन्दादारी व्यावसाईक अभ्यास माटे पेसगी मले छे 14.3 कर्मचारी ना मोभाने अनुरूप रुढिकत रिवाजो लगन प्रसंग मोसालू, चोल क्रिया, मरण वगेरे सामाजिक प्रसंगों माटे आ पेसगी मले 14.4 मुजब कानूनी कार्यवाही माटे फरच परना अपकृत्य माटे सिक्सा अंगे, परंतु सरकार विरुद्धना केसमा कार्यवाही माटे पेसगी मलती न थी 14.5 गेर वर्तनुक ना किस्सामा सरकारे फर्याद करी होई, तो बचाव माटे नो खर्च मलतो होई छे अने 46.5 हज यात्रा कर्वा माटे पेसगी सरकारी कर्मचारियोंने मलती होई छे अगर जो ये 15.5 मा नियम मुजब तो नियम 15.2 का 1 मुजब सिक्सन खर्च विदेश मा टेकनिकल व्यावसाईक अभ्यास माटे आ उपाड निवाद छे आगर्णुची हातु चवुद ये 15 गीनिवाद हती त्यार पची 15.2 का 2 का 2 सिक्सन खर्च भारत मा हाई स्कूल पची दर सत्र 6 मास मा एकवखत 3 वर्स के ते थी वधु समाई सुधी 15.2 ख लग्न माटे उपाड मले छे 15.2 ग मांगी अने तेना अंगेना प्रवासना खर्च माटे उपाड मले छे 15.2 ग जमीन नी किम्मत सहित मकान बंकाम फरी बंकाम के सुधारावधारा माटे उपाड मलतो होई छे 15.2 जमीन खरिदवा बार मास अगावनी लोन भर्पाई माटे उपाड मले छे 15.2 खरीदेल जमीन पर मकान बंकाम माटे उपाड मले और 15.2 जमीन गाम ग्रुह निर्मान बोड सहकारी मंडली न मकान फ्लेट खरीदवा माटे आ उपाड मले छे पंदर का बेग घथी जर नी अंदर एडले के आटला नी अंदर जोई ए तो अमुक वखत सरतों ने हलवी करी अने गाम्मा मकान होई अने सहर मा रहवा मांगता होई संयुक्त मकान बांद्वा तथा अन्य साधारन संजोगों मा पण हाँ उपाड मलतो होई छे अटले जीपीएप ना नी अमोनी अंदर आपने आटलू जोई ए छे थेंक्यू फोर वोचिंग आवाज सिक्स अन सेवा वर्ग बे तथा जीपीएस सी एच टाट एच माट टाट टेट वगेरे प्रधात्मक परिक्साना वीडियो जोवा माटे सब्सक्राइब करो आपनी चेनल स्रेयस डाबर थेंक्यू वेरी मच अहीं आपने आव वीडियो पूर्ण करिये छे नेक्स्ट वीडियो माँ आपने नवी प्रश्नोत तरी लई सुन